आरेन खान केस से जुड़ी एक बहुत बड़ी खबर है क्या है रीसेंट अपडेट्स आपको मैं बताऊंगी इस फिडियो में नमस्कार मैं सब्सक्राइब करती हूँ आप सबी का हमारी चानल पर आपको बता दू तो सूपरस्टार शारुख खान के बेटे आरेन खान जो की फाइनली ड्रग्स मामले को लेकर फिलहाल आर्थर जेल में हिरासत में है और अब आपको बता दू कि उनसे जुड़ी हुई जो बड़ी अपडेट आ रही है वो ये है कि आज 12 बजे ठीक ये डिस जाएगी क्योंकि आगे कोट की छुट्टियां हो जाएगी तेयोहार को लेकर और आरेन खान को जेल में बंद रहना पड़ेगा आगे के लिए भी तो बहुत बड़ी मुश्किल खड़ी हो जाएगी अगर आज आरेन खान को बेल नहीं मिलती है तो इसके अलावा आपको ब खाकर और पानी पीकर ही जिन्दा है और आगे भी फाइनली अगर जमानत नहीं मिलती है आरेन खान को तो क्या वो पानी और बिस्किट पर ही जिन्दा रहेंगे क्योंकि बहुत आपको बता दू कि लिमिटेड बॉटल्स 12 बॉटल्स लेकर गय थे आरेन खान अपने जैल के जमानत मिल जाती है तो उन्हें राहत मिल जाएगी जरूर लेकिन अगर आज 12 बजे के बाद सुनवाई जो होगी उसमें अगर आरेन खान को जमानत नहीं मिली बेल नहीं मिली तो उन्हें आर्थर जेल में ही रहना पड़ेगा और खबरों की मताबिक आपको बता दू कि वेल कैदियों के साथ साथ पतलब यानि की आरेन खान से जितने भी जुड़ेवे उनके साथ ही थे सबके कोविट टेस्ट किये गए हैं और सबके रिपोर्ट्स अब नेगिटिव आए हैं और अब रिपोर्ट्स नेगिटिव आ गए हैं तो अब आरेन खान और उनके बाकी साथ आम जो कैदी हैं बाकी कैदियों के साथ भी अब रह सकते हैं तो अगर पूरे एक दिन अब आरेन खान को कैदियों के साथ भी रहना पड़ेगा और अगर आने वाले समय में आरेन खान को जमानत नहीं मिलती है तो उनकी साथ उनकी मुश्किलें और भी बढ़ने वाली है आज रिसंट अपडेट क्या होगा ये तो देखना बहुत ही दिल्चस्प होगा फिलहाल के रिसंट अपडेट मैं आपको शेर कर दी है इस केस से जुड़े जो भी रियाक्शन से आप शेर करना चाहते हैं आप कर सकते हमारे कॉमेंट सेक्षिन में तमाम बॉलीवुड टीवी निक्ती रहें हमाना चानल